Hello and welcome to the online platform of RAO'S ACADEMY FOR COMPETITIVE EXAMS, and I, Pragyaa Pandey, welcome you all to our very special series on Daily News Review. चलिए बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल के बारे में। हम बात करेंगे Gaganyaan मिशन की, साथ ही हम बात करेंगे Ganga-Ghagra basin की वजह से किस तरीके से जो गंगेटिक dolphins हैं इनके ऊपर एक थ्रेट मंडरा रहा है। Next we'll be discussing about the Digital India Act और ये किस तरीके से कंट्री की साइबर सिक्योरिटी landscape को चेंज कर सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे 91st anniversary हुई है इंडियन एयरफोर्स की, साथ ही हम देखेंगे रिसेंट अफगानिस्तान में आए अर्थक्वेक के बारे में और लास्टली हम डिस्कस करेंगे Yom Kippur war का और इसका क्या संबंध है हमारे इजराइल में होने वाले अटैक से। इन सारी चीज़ों को हम विस्तार में चर्चा करेंगे। So be with me for the next thirty minutes and I will make sure कि आपके सारे के सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाए। चलिए बात करते हैं ISRO के Gaganyaan मिशन के बारे में। जैसे आप सभी को पता है जो Gaganyaan मिशन है ये एक मैंड फ्लाइट यहाँ पर होने वाला है, that means इसके अंदर हमारे एस्ट्रोनॉट्स जाएंगे। लेकिन इसके पहले ISRO के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम था, वो था कि एक unmanned फ्लाइट यहाँ पे, एक टेस्टिंग फ्लाइट यहाँ पर की जा सके फॉर Gaganyaan मिशन, जिससे एस्ट्रोनॉट्स को भेजा जाना है और स्पेशली कितना ISRO प्रिपेयर हो चुका है अपने व्हीकल अबॉर्ट मिशन, जिसे हम टी वी डी वन के नाम से जानते हैं, और क्या क्रिटिकल कंपोनेंट्स इस मिशन के हैं, इन सभी को जांचने परखने के लिए ये टेस्ट यहाँ पर किया जा रहा है। अगर हम बात करें तो क्रू मॉड्यूल जो है, जहाँ पर एस्ट्रोनॉट्स को यहाँ पर हाउस किया जाएगा इस मिशन के दौरान, ये एक सिग्निफिकेंट पार्ट बन जाता है टी वी डी वन का, which is the test vehicle abort mission का। ऐसे में इसको टेस्ट करना, इसके कंप्लीट इन, इंटीग्रेशन को जानना, टेस्टिंग कैसा है, क्या ये लॉन्च करने के लिए सही है या नहीं है, कुछ गड़बड़ी तो नहीं देखने मिल रही है, whether it is in the term of size या मास या किसी भी तरीके की जो नेसेसरी चेंजेस यहाँ इसमें लाने की ज़रूरत है, क्या एक्यूटेशन करने की ज़रूरत है, किस तरीके के पैराशूटिंग यहाँ पर करने की ज़रूरत है, क्या रिकवरी एड्स होने चाहिए, इन सभी को चेक करने के लिए यहाँ पर टी वी डी वन की टेस्टिंग की जा रही है। चलिए हम बात कर लेते हैं डायरेक्टली Gaganyaan मिशन के बारे में। देखिए, दस हज़ार करोड़ की लागत से लगभग Gaganyaan मिशन को तैयार किया गया है, जिसके अंदर तीन मेंबर क्रू के एक स्पेस मिशन यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा पाँच से सात दिन के लिए। डिसाइड किया गया था कि पचहत्तर साल आज़ादी के जब हम सेलिब्रेट करेंगे तो इसको यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा। दो हज़ार इक्कीस में से प्लान किया गया था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते अगर हम देखें तो ये पूरा का पूरा प्लान हमारा फेल हो चुका है।
चलिए Gaganyaan मिशन को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। Gaganyaan mission Indian Space Research Organisation का एक शेड्यूल्ड मिशन है जिसके अंदर यहाँ पर थ्री फ्लाइट सेंड की जाएंगी into the orbit. There will be two unmanned flights and one which will include the human in the space flight. यहीं पर आप देखेंगे तो जो Gaganyaan सिस्टम मॉड्यूल है इसको ही ऑर्बिटल मॉड्यूल बोला जा रहा है, जिसके अंदर तीन इंडियन एस्ट्रोनॉट आपको दिखाई देंगे इंक्लूडिंग अ वुमेन। ये यहाँ पर हमारे लो अर्थ ऑर्बिट का यहाँ पर चक्कर करेंगे लगभग 300 से 400 किलोमीटर के एल्टीट्यूड पर पाँच से सात दिन। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इनको लॉन्च किया जाएगा G S L V M K three से श्री श्रीहरिकोटा से, और लगभग इनको 16 मिनट का समय लगेगा लो अर्थ ऑर्बिट में पहुंचने पर, जहां पर ये पाँच से सात दिन का समय कंप्लीट करेंगे और उसके बाद ये डीबूस्ट होके लैंड करेंगे हमारे अरेबियन सी गुजरात के अंदर। ओके, अगर हम आगे इसकी बात करें तो ऑब्जेक्टिव क्या है, तो देखिए ह्यूमन डेमोन्स्ट्रेट करना है, इंडिया अपनी कैपेबिलिटी बताना चाह रहा है, टेस्ट करना चाह रहा है कि क्या हम ह्यूमंस को स्पेस में भेज सकते हैं और उन्हें सेफली रिटर्न यहाँ पर लेकर आ सकते हैं या नहीं। जैसा मैंने आपको बताया G S L V M K three, जिसे L V M three launch vehicle mark three के नाम से भी जाना जाता है, three stage heavy lift launch vehicle है जो कि Gaganyaan मिशन को यहाँ सक्सेसफुल बनाने में काम करेगा। इसी के लिए अगर हम बात करें तो Russia human space flight centre और ISRO यहाँ पर मिलकर, रशियन गवर्नमेंट मिलकर दोनों जो हमारे कैंडिडेट्स हैं जिनको यहाँ पर स्पेस में भेजा जाने वाला है उनको यहाँ पर तैयार कर रहे हैं। आगे अगर हम बात करें तो क्रू साइज, जैसा मैंने आपको बताया, तीन एस्ट्रोनॉट जिन्हें वायु नॉट्स के नाम से भी जाना जा रहा है, जिसमें एक विमेन आपको देखने मिलेंगी। पाँच से सात दिन का ये सफ़र होगा, लो अर्थ ऑर्बिट में आपको देखने मिलेंगे। Launch vehicle G S L V M K three आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, चलिए बात करते हैं अगले आर्टिकल के बारे में और हम बात करेंगे Ganga-Ghagra basin कैनाल को लेकर। देखिए Ganga-Ghagra basin कैनाल जैसे ही यहाँ पर तैयार किया जा रहा है उसकी वजह से आप देखेंगे तो जो गैंगेटिक dolphins हैं उनको यहाँ पर कुछ इश्यूज़ का सामना करना पड़ रहा है। एंडेंजर्ड कैटेगरी का पार्ट हो जाती हैं, शेड्यूल वन का पार्ट हो जाती हैं। ऐसे में ये जो गंगा बेसिन, Ganga-Ghagra basin बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, यहाँ पर dolphins को थोड़ा सा नुकसान पहुँच रहा है। कारण क्यों? क्योंकि यहाँ पर होने वाले डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स की वजह से हैबिटेंट लॉस हो रहा है, डिसरप्शन हो रहा है। वाटर की अगर हम बात करें तो देखिए डैम्स होंगे, कंस्ट्रक्शन होगा तो एक हीट स्ट्रोक बढ़ेगा, ह्यूमन इंटरफेरेंस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और इसी की वजह से आप देखेंगे जो लार्ज एनिमल्स हैं, प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं, उनको यहाँ पर रेस्क्यू करने का काम चलाया जा रहा है। चलिए हम बात कर लेते हैं इम्पॉर्टेंट चीज़ के बारे में, which is the Gangetic river dolphins.
चलिए गैंगेटिक रिवर dolphins के बारे में बात करें तो इनको प्लांटिस्टिस्टा गैंगेटिका के नाम से भी जाना जाता है। ऑफिशियली इनको डिस्कवर किया गया था 1801 में। ये गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना, कर्नाफुली, सांग, अ, सांगू रिवर सिस्टम, नेपाल, इंडिया और बांग्लादेश के क्षेत्र में आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। इंपॉर्टेंस क्यों है? क्योंकि देखिए ये केवल और केवल फ्रेश वाटर में रह सकती हैं। कारण ये ब्लाइंड होती हैं और अपनी एक वेव के थ्रू एक आवाज़ ये निकालती हैं जिसे जू जू हम यहाँ पर बोलते हैं, जिसी के कारण इन्हें साउथ एशियन रिवर dolphins या जू जू dolphins के नाम से भी बोला जाता है। इसी के थ्रू ये यहाँ पर क्या करती हैं, अल्ट्रासोनिक साउंड निकालती हैं जो कि बाउंस ऑफ होकर इनके पास तक आता है। जो भी चीज़ इनके ऑब्जेक्ट है, इनका प्रे है, उसको देखने में मदद करती है। गैंगेटिक dolphins की अगर हम बात करें तो 1200 से 1800 की पॉपुलेशन हमें देखने मिल जाएगी। एक रिलायबल इंडिकेटर हो जाती हैं जब हम बात करते हैं रिवर इकोसिस्टम की। साथ ही अगर हम बात करें तो इन्हें नेशनल एक्वेटिक एनिमल बनाया गया था 2009 के अंदर by the government of India. चलिए आगे अगर हम बात करें हैबिटेट डिस्ट्रप्शन की बात करें तो चूंकि ये फ्रेश वाटर में रह सकती हैं, ऐसे में डैम्स का कंस्ट्रक्शन होना, पॉल्यूशन का बढ़ना, ह्यूमन एक्टिविटीज़ का बढ़ना कहीं ना कहीं इनके लिए एक थ्रेट का काम कर रहा है। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो देखिए इनको Indian wild life protection act के शेड्यूल 1 का पार्ट बनाया गया है। IUCN की रेड लिस्ट के एंडेंजर्ड कैटेगरी में आपको ये देखने के लिए मिल जाएंगी। साइट्स अपेंडिक्स की बात करें तो इनको मोस्ट एंडेंजर्ड अपेंडिक्स 1 में रखा गया है जो कि डील करता है मोस्ट एंडेंजर्ड कैटेगरी के साथ। वहीं अगर हम CMS की बात करें which is the convention of migratory species, तो अपेंडिक्स 2 में इनको रखा गया है, जिसका मतलब है they need to conserve and manage, otherwise इनका यहाँ पर पूरे तरीके से डिस्ट्रक्शन आपको देखने के लिए मिल सकता है। चलिए moving on to the next article, बात करते हैं Digital India Act की कि ये किस तरीके से जो हमारा कंट्री का फ्यूचर है, हमारा जो cyber landscape है उसे चेंज कर सकता है। देखिए इंडिया आज की डेट में अगर हम बात करें तो बहुत सारे एफर्ट्स लगा रहा है, लीगल फ्रेमवर्क की बात कर लें या डिजिटल लैंडस्केप को लाने के लिए। इसके लिए जो हमारी ministry of electronics and information technology है, इन्होंने अनाउंस कर दिया था Digital India Act 2023। DIA का मुख्य उद्देश्य था कि ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट जो कि हमारा 2000 एक्ट है इसको यहाँ पर चेंज करेगा, रिप्लेस करेगा और जितने भी चैलेंजेस हैं, एड्रेसेस हैं, उनको चैलेंजेस को एड्रेस करेगा और आने वाले डिजिटल रिवॉल्यूशन के लिए इंडिया को जिन भी चीज़ों की आवश्यकता है उन्हें लेकर आएगा। DIA की अगर हम बात करें, so whenever I am saying DIA it is the Digital India Act.
अगर हम डीआईए की बात करें तो एक प्रोएक्टिव अप्रोच है जहां पर इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी या डिजिटल फ्यूचर को चेंज करने की बात की जा रही है। इसको ऐसे समय पर तैयार किया गया है जब इंटरनेट सभी लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। Everyone is in the race of technological advancement. India के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप बात कर लेंगे तो देखिए 5.5 मिलियन से लेके 850 मिलियन तक के यूज़र्स आपको इंटरनेट पर देखने के लिए मिल जाएंगे, जिनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में एक कॉम्प्रिहेंसिव लीगल फ्रेमवर्क तैयार करना और जो भी चैलेंजेस हैं, स्पेशली यूथ का एंगेजमेंट जब यहाँ पर हो रहा है तो उसको एड्रेस करना इनका सबसे बड़ा मुद्दा है। डीआईए की बात करें तो ये ट्रांसफॉर्म करना चाहता है टेक्नोलॉजी और यूज़र बिहेवियर में। ये साइबर स्टॉकिंग की बात कर लें, ट्रॉलिंग की बात कर लें, डीप फेकिंग या डॉक्सिंग जैसी चीज़ों की बात करें, इन सारी चीज़ों से निपटने के लिए भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के हिसाब से इस पर्टिकुलर एक्ट को तैयार किया गया है। ओके, चलिए आगे अगर हम बात कर लेते हैं कुछ की प्रोविजंस की जिन्हें Digital India Act 2023 में डिस्कस किया जाता है। Digital India Act की सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इन्होंने एक ऑनलाइन सेफ्टी के बारे में बात करी है, ऑनलाइन सेफगार्ड प्रोवाइड करने के बारे में बात करी है। That means rights provide किए हैं डिजिटल रियाम के अंदर। ये जो लेजिस्लेशन है ये अडेप्टेबल है और मार्केट के जितने भी डायनामिक्स आपको देखने मिलेंगे इंटरनेशनल लीगल प्रिंसिपल, उसके हिसाब से ये बदलाव लाने की बात कर रहा है। यहाँ पे बहुत सारी गाइडलाइंस बनाई गई हैं कि टेक्नोलॉजी क्या होगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस तरीके से काम करेगा, ब्लॉकचेन मेथड किस तरीके से काम करेगी, किस तरीके से एथिकल एआई प्रैक्टिसेस को हमें बढ़ाना है, डेटा प्राइवेसी की बात यहाँ पर की जा रही है और डिफरेंट डिफरेंट अकाउंटेबिलिटीज़ की जा रही हैं कि भाई अगर कोई यूज़र, कोई प्रोवाइडर है, कहीं से कोई चीज़ हमें देखने मिल रही है तो किस तरीके से सभी को यहाँ पर एक सेफ हार्बर के अंदर रखा जाएगा। अब अगर हम कुछ चैलेंजेस की बात कर लें जो यूजुअली हमें इन बिल्स के साथ देखने के लिए मिल जाते हैं, वो है innovation and ease of doing business. जितने ज़्यादा स्ट्रिक्ट रेगुलेशन होंगे उतनी ही हमें इमर्जिंग टेक्नोलॉजी में रेजिस्टेंस फील होता है। ऐसे में जो एंटरप्रेन्योरशिप है, जो हमारे फॉरेनर इन्वेस्टमेंट है, वो इंडिया में शायद कहीं ना कहीं काम करना पसंद नहीं करते। साथ ही एक पॉलिसी है सेफ हार्बर, that means एक सेफ हार्बर प्रिंसिपल किया गया है जिसकी वजह से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो भी लोग यूज़र जनरेटेड कंटेंट डाल रहे हैं उनको लायबल बना सके। ऐसे में एक पोटेंशियली इम्पैक्ट हमें देखने मिल सकता है when it comes to freedom of expression. साथ ही हमें डीआईए की अगर हम बात करें तो ये एक सब्सटेंशियल रिसोर्स है हमारे लिए जिसमें आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन अगर एक बहुत अच्छा बैलेंस नहीं क्रिएट किया जाएगा तो हम देखेंगे जो बड़ी-बड़ी टेक जाइंट्स होते हैं जो वो यहाँ पर हमारे पास आना बंद कर देंगे और कहीं ना कहीं हम एक राइट टू एक्सप्रेशन को भी यहाँ पर हैम्पर कर सकते हैं।
चलिए बात करते हैं अगले बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल के बारे में। हम बात कर रहे हैं इंडियन एयरफोर्स के 91st anniversary को लेकर और यहाँ पर इन्होंने अनवील कर दिया है अपना न्यू Ensign. आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक बहुत अच्छा सा Ensign दिखाई दे रहा है। The chief of air staff हैं chief air marshal Vivek Ram Chaudhari ने यहाँ पर 91st anniversary पे इंडिया का एक नया, इंडियन एयरफोर्स का एक नया Ensign यहाँ पर रिलीज़ किया है, जो आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर बहुत क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। देखिए, अगर हम बात करें तो इस टाइम पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट घटनाएं घटी हैं। सबसे पहले जी जो हम बात करें कैप्टन शैलजा धामत, ठीक है, सॉरी शैलजा धामी, जो कि पहली विमेन ऑफिसर बन गई हैं जिन्होंने एक एयरफोर्स डे परेड पर पूरी यूनिट को यहाँ पर कमांड किया है। इस परेड का मुख्य उद्देश्य था ऑल विमेन कॉन्टिजेंट को लाना और इसको एक नाम भी दिया गया था, आप याद रखेंगे, अग्निवीर वायु विमेन। बात कर लेते हैं हम न्यू Ensign की कि ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो इसको एक इंडियन एयरफोर्स की जो वैल्यूज़ हैं उनको और स्ट्रॉन्ग वे में दुनिया के सामने रखने का ये काम कर रहा है। जो प्रीवियस Ensign था हमारा, जिसके अंदर यूनियन जैक और I R A F rounded, roundable हमें देखने मिल रहे थे, उसको रिप्लेस कर दिया गया था इंडियन इंडिपेंडेंस के बाद। जो न्यू Ensign है इसके अंदर नेशनल सिंबल को रखा गया है, अशोक लायन कैपिटल को यहाँ पर रखा गया और सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में इसके अंदर लिखा हुआ है। ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। बिलो this Ashok lion एक हिमालयन ईगल आपको देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप देखें इसके स्प्रेडेड विंग्स हैं जो कि इंडियन एयरफोर्स की ऊंची उड़ती हुई उड़ानों के बारे में बात कर रहा है। एक ब्लू रिंग आपको इसके आसपास देखने मिल जाएगी ईगल के चारों तरफ, जो कि भारतीयों की, भारतीय वायुसेना के मोटो गोल्डन देव को यहाँ पर दर्शा रहा है, जिसमें आपको भारतीय वायुसेना लिखा हुआ दिखाई देगा। चलिए moving on to the next article. Afghanistan में अगर हम देखें तो बहुत ही डेडलीएस्ट अर्थक्वेक यहाँ पर आया, 2000 से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर रेस्क्यू किया जा रहा है। इंपॉर्टेंस अगर इसकी समझें तो देखिए 6.3 मैग्नीट्यूड का एक बहुत बुरा झटका हमें देखने मिला है। आफ्टर शॉक यहाँ पर देखने मिले हैं western Afghanistan के रीजन में, जिसके कारण आप देखेंगे 2000 से भी ज़्यादा लोग यहाँ पर घायल हो चुके हैं। अगर हम इसके एपिसेंटर की बात करें तो ये लगभग 40 किलोमीटर का एपिसेंटर था हेरात सिटी के पास, और इसी की वजह से हमें मल्टीपल आफ्टर शॉक देखने मिले, जिनके अंदर 6.3 मैग्नीट्यूड से लेकर 5.5 मैग्नीट्यूड तक के अर्थक्वेक हमें देखने के लिए मिले थे। चलिए हम अगर बात करें कि भाई क्या ऐसे कारण हो जाते हैं जिसकी वजह से ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है अफगानिस्तान का बेल्ट, वहाँ पर हमें बहुत सारे अर्थक्वेक देखने के लिए मिलते हैं। तो सबसे बड़ा कारण है एल्पाइड बेल्ट।
देखिए, अफगानिस्तान अर्थक्वेक प्रोन जोन है क्योंकि ये माउंटेनियस हिंदू कुश रीजन पर बिलोंग करता है जो कि अल्पाइन बेल्ट का पार्ट बन जाती है। सेकंड मोस्ट सेस्मिक बेल्ट इसे माना जाता है दुनिया में पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बाद। अल्पाइन बेल्ट की बात करें तो लगभग 15,000 किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैली हुई है, सदर्न पार्ट ऑफ यूरेशिया से लेके हिमालय और यहाँ पर अटलांटिक आप तक आपको देखने के लिए मिल जाएगी। हिंदू कुश के साथ अगर हम देखें तो इसमें आल्प्स, एटलस, कॉकेशियस माउंटेन भी देखने के लिए मिल जाएंगे। दूसरा अगर हम बात करें तो देखिए ये कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री का पार्ट बन जाता है। किस तरीके से? देखिए अर्थ क्रस्ट जो कि स्पेशली अगर हम अफगानिस्तान की बात करेंगे तो अरेबियन, इंडियन और यूरेशियन टैक्टिक टेक्टोनिक प्लेट्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। ये जो बाउंड्री है between India and Eurasian plate ये अफगानिस्तान के पास ही मौजूद है और रिसेंट जो भी आपको अर्थक्वेक देखने मिलेंगे वो इसी प्लेट के आसपास देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, चलिए बहुत क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि अर्थक्वेक्स क्या होते हैं। देखिए, एक शेकिंग, एक ट्रम्बलेंस होता है, एक sudden release of energy earth के लिथोस्फीयर में हमें देखने मिलती है, जिसकी वजह से सेस्मिक वेव जनरेट होती हैं, इन्हें ही हम अर्थक्वेक बोलते हैं। वो पॉइंट देखिए समझ लीजिए जहां पर सबसे पहली बात इनिशियली अगर हम बात करें रप्चर अकर्ड होता है, अर्थक्वेक का पॉइंट जहां पर होता है उसे हाइपोसेंटर या फोकस बोलते हैं। एपिसेंटर उस जगह को बोलते हैं वह पॉइंट जो कि ग्राउंड लेवल पर हाइपोसेंटर के बिल्कुल ऊपर आपको देखने मिलेगा। That means epicentre आपको सरफेस पे देखने मिलेगा और सरफेस के नीचे आपको क्या देखने मिल जाएगा, हाइपोसेंटर। ये जो मैग्नीट्यूड यहाँ पर आते हैं, जो ये हलचल होती है, इसे हम किस पर मेजर करते हैं, मैग्नीट्यूड के ऊपर। और इसके लिए हमारे पास कुछ स्केल्स हो जाते हैं, which is the Richter scale, जो कि मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल होता है और रिलीज ऑफ द एनर्जी के हिसाब से ये डिसाइड करता है कि क्या कंडीशन यहाँ पर हुई है। ये एक लॉगरिथमिक स्केल है जिसके अंदर टेन फोल्ड्स के साथ आपको सारी चीज़ें बढ़ती हुई नज़र आएंगी। That means higher the magnitude, that means powerful the earthquake was. After shock की बात करें तो देखिए जैसे ही मेन अर्थक्वेक अकर होता है उसके बाद जो छोटी छोटी सेस्मिक एक्टिविटीज़ हमें दिखाई देती हैं इन्हें ही आफ्टर शॉक बोला जाता है। ये एक दिन से लेके कई दिनों तक, महीनों तक आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। चलिए moving on to the next and very important article. देखिए एक Yom Kippur war है, इसका यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है जब बात हुई है हमास अटैक ऑन इजराइल। आप सभी को पता है अभी एक बहुत बड़ा विवाद चल रहा है, बहुत सारे लोगों को जान माल की हानि हुई है। कारण क्यों? हमास जो ग्रुप है इसने इजराइल के ऊपर चुपके से हमला कर दिया है और इसी की वजह से लोगों को याद आई है Yom Kippur वॉर, जो कि आज से लगभग 50 साल पहले हुई थी। अगर हम Yom Kippur वॉर की बात करें तो इसे ही अक्टूबर वॉर के नाम से जाना जाता है। 1973 में ये शुरू हुई थी जब कॉलिशन जो था अरब स्टेट्स का, जिसके अंदर आपको इजिप्ट, सीरिया देखने मिले थे, इन्होंने एक सरप्राइज अटैक कर दिया था किसके ऊपर, इजराइल के ऊपर Yom Kippur हॉलीडे के अंदर। और जो करंटली जो अटैक यहाँ पर हमास ग्रुप के द्वारा किया गया है ये डेडलीस्ट माना जा रहा है Yom Kippur war से लेके। कारण क्यों? देखिए, ये जो पहला अटैक यहाँ पर हुआ था इस समय हमास में अगर आप बात करेंगे तो इसे भी एक त्योहार के दिन किया गया था और अभी भी यहाँ पर छुट्टियाँ चलने वाली थी। लोग यहाँ पर एक रिलीजियस सिमचाट तोरहा जिसे बोलते हैं उसको सेलिब्रेट करने वाले थे, रिलीजियस हॉलीडे था और टाइमिंग भी यहाँ पर आपको मिलती जुलती देखने के लिए मिली थी। इजराइल की यहाँ पर अगर हम बात करें तो दोनों कंडीशन में इजराइल को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ा था। आगे अगर हम बात करें तो देखिए Yom Kippur वॉर जैसा मैंने आपको बताया, इजराइल इस समय भी अनप्रिपेयर था, तभी भी अनप्रिपेयर था, इस समय भी अनप्रिपेयर था। उस समय भी हॉलीडे का दिन था जो कि हॉलीस्ट डे था ये अगर हम बात करें, और Yom Kippur जो कि एक जुडिज्म का बहुत अच्छा त्यौहार माना जाता है, रिलीजियस डे ऑब्जर्व किया जाता है, उस दिन ये हमला हुआ था। टाइमिंग्स की बात करें अगर हम तो देखिए Yom Kippur वॉर जो है इसको ऑब्जर्व किया गया था Yom Kippur के समय, और यहीं पर अगर आप देखें तो आज के समय जब यहाँ इजराइल में अटैक हुआ है तो यहाँ पर सिमाच तोरा था जो कि एक रिलीजियस हॉलीडे मनाया जाता है। सिमाच तोरा की बात करें तो एक पब्लिक तोरा की जो रीडिंग होती है उसकी साइकिल का एंड माना जाता है और एक नई साइकिल की यहाँ पर शुरुआत मानी जाती है जो कि अपने आप में सिंबलाइज करता है। एक इस पूरी कंडीशन को अगर हम देखें तो हमें एक कंपैरेटिव स्टडी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। चलिए बात करते हैं Yom Kippur वॉर के बारे में। इसको ही अक्टूबर वॉर या रमदान वॉर के नाम से जाना जाता है क्योंकि ये हुई थी 6 से लेके 25 अक्टूबर 1973 के बीच में। कारण क्यों? देखिए, एक 6 दिन की वॉर चली थी 1967 में इजिप्ट, जॉर्डन और सीरिया में, जिसकी वजह से यहाँ पर इन्होंने अपनी बहुत सारी टेरिटरीज हैं ये खो दी थी टू दी इजराइल। अब यहाँ पर ये जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, तीन बार कॉन्फ्लिक्ट हो चुके थे, जिन्हें हम यूजुअली क्या किस नाम से बोलते हैं, अरब इजराइल वॉर के नाम से बोलते हैं। और ये इसका एक सेटबैक था, ये एक तरीके का फोर्थ वॉर हमें देखने के लिए मिला। ये जो सिक्स डेज वॉर हुई 1967 में, यहाँ पर इजराइल ने आप देखेंगे टेरिटरीज को जीत लिया नेबरिंग कंट्रीज से, जिसमें Golan Heights from Syria and Sinai Peninsula for Egypt. इन छः दिन के बाद इजिप्ट सीरिया ने यहाँ पे कोऑर्डिनेट किया अटैक इजराइल में और यहाँ पर एक सरप्राइज अटैक कर दिया होली इस्लामिक मंथ जो होता है रमज़ान का, उस समय। इजराइल इनिशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया, अपने ट्रूप्स को मोबिलाइज किया और यहीं पर जो आप देखेंगे तो इसको ही Yom Kippur के दिन ये सारी चीज़ें कंडक्ट की गई थी, जिससे जो जुडिज्म का बहुत ही इम्पॉर्टेंट त्यौहार माना जाता है। ओके, सो इस तरीके से एक टाइमलाइन हुई। इजिप्ट और सीरिया ने अटैक किया 6 अक्टूबर को, 9 अक्टूबर को हम देखेंगे यहाँ पर दोनों साइड से लड़ाई शुरू हो गई। 10 अक्टूबर को यूएस के एयरलिफ्ट्स यहाँ पर इसराइल में मदद करने आ गए और लगभग 25 अक्टूबर तक आप देखेंगे सोवियत की एंट्री यहाँ पर होगी और फाइनली 28 अक्टूबर को एक कंप्लीट सीज फायर यहाँ पर क्रिएट कर दिया जाएगा। सो एट the end आप जब भी देखेंगे तो लड़ाई थी इजिप्ट सीरिया की, आपको फाइनली इवेंचुअली यूएस और सोवियत यहाँ पर एंट्री करते हुए दिख जाएंगे, जिन्होंने सपोर्ट किया इसराइल को और इजिप्ट और सीरिया को these US and Soviet supported Israel and Egypt, Syria respectively. यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा यूएस का सपोर्ट और यहाँ देखने मिल जाएगा सोवियत यूनियन का सपोर्ट। अल्टीमेटली इन दोनों कंट्रीज़ की अपनी खुद की जो परेशानियाँ होती हैं वो दूसरी कंट्रीज़ के साथ ये लाद देते हैं। बिल्कुल सेम कंडीशन यहाँ पर हुई और ये था ये वॉर। सीज़ फायर की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया लगभग 28 अक्टूबर के आसपास ये सीज़ फायर यहाँ पर कंप्लीट हो गया था। प्राइम मिनिस्टर गोल्दा मीर ने यहाँ पर अपनी कैबिनेट से रिज़ाइन कर दिया छः महीने के बाद और फाइनली ये पूरी की पूरी बैटल जो है ख़त्म हो गई थी। चलिए थोड़ा सा ब्रीफ में चले जाते हैं हम इन चारों अरब इसराइल वॉर को लेकर। तो 1948 में पहली अरब इसराइल वॉर हमें देखने के लिए मिली थी। 1947-49 में ओपोनेंट्स कौन थे? एक तरफ इसराइल, एक तरफ अरेबियन स्टेट्स, जिसके अंदर Egypt, Jordan, Syria, Iraq, Lebanon और दूसरी कंट्रीज देखने मिली थी। महत्वपूर्णता क्या हुई? इसराइल ने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी 1948 में और इसी के बाद आप देखेंगे एक सिग्निफिकेंट टेरिटोरियल चेंज हमें देखने मिल जाएगा और डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा पैलेस्टीन का। इसी के बाद दूसरी वॉर शुरू हुई जिसे बोला गया स्वेज वॉर, अक्टूबर नवंबर 1956 के टाइम। अगेन लड़ाई में कौन कौन शामिल था? Israel, France and the United Kingdom versus Egypt. तो एक तरफ आपको ये तीनों देखने मिल जाएंगे, एक तरफ आपको देखने मिल जाएगा इजिप्ट। आउटकम क्या हुआ इसके अंदर? अगेन सीज फायर हुआ, Israel withdrew from the Sinai Peninsula जो इसने कैप्चर किया हुआ था ये इससे पीछे हट जाएगा और इंटरनेशनल पीस कीपिंग फोर्सेस को सिनाई पेनिनसुला के क्षेत्र में डिप्लॉय कर दिया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिक्स डे वॉर के बारे में तो जून 5 से लेकर 10 1967 में ये हुआ। Again Israel versus other three Arabian countries Egypt, Jordan and Syria आपको देखने मिल जाएंगी। अगेन इसराइल यहाँ पर एक स्विफ्ट और डिसिसिव विक्ट्री लेकर आया और इसने अब देखिए जिस सिनाइन पेनिनसुला के क्षेत्र को छोड़ दिया था वो जीत लिया, वेस्ट बैंक जीत लिया, गाजा स्ट्रिप जीत ली, गोल्डन हाइट्स जीत ली और इसके पास आ गया ईस्ट जेरूसलम और ये बन गया सबसे मुसीबत की बात। लास्टली होगा Yom Kippur war अक्टूबर 1973 में, again Israel versus Egypt and Syria. Outcome, Israel ने यहाँ पर रिपेल कर दिया अटैक को, लेकिन एक वल्नरेबिलिटी, एक पीस नेगोशिएशन को यहाँ पर कंडक्ट कराना पड़ा और बाकी जगह पर आप देखेंगे तो पीस कीपिंग फोर्स को लाना पड़ गया। नेक्स्ट वॉर हमें देखने मिल जाएगी लेबनान वॉर, जो कि जून 1982 में यहाँ हुई थी। इसराइल और पैलेस्टीन ग्रुप्स के ग्रुप्स के बीच में, जिसके अंदर अगर आप देखेंगे आउटकम हुआ, इजराइल ने इन्वेड कर दिया लेबनान को और इसने यहाँ पर पीएलओ के आसपास के पूरे क्षेत्र को कैप्चर कर लिया। यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने मिल जाएगा, हिजबुल्लाह और दूसरे इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म हमें देखने के लिए मिले। इसके बाद अगर हम बात करें तो पैलेस्टीन अपराइजिंग मूवमेंट होने लगे 1987 में, जिसमें पैलेस्टीन सिविल वॉर्स होने लगी और इसराइल फोर्सेस के बीच में। यहीं पर पहली बार अगर हम देखें तो ये बिगनिंग थी Palestinian uprising again Israeli occupation, क्योंकि पैलेस्टीन को इन्होंने जीत लिया था और इसी की वजह से फिर से पीस नेगोशिएशन कंडक्ट करवाए गए। इसके बाद आपको एक ऑस्लो अकॉर्ड देखने मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट अकॉर्ड है, 1993 में इसे साइन किया गया था, जहां पर इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में पीस नेगोशिएशन करवा दिए गए थे। ओके, 93 के बाद हम अगर 2005 के आसपास चले जाएं तो फिर से एक और वार हुई जिसे हम बोलते हैं अल अक्सा इंटिफाडा। पैलेस्टीन और इसराइल फोर्सेस के बीच में फिर से लड़ाई शुरू हुई और यहाँ पर एक इंटेंसिव वायोलेंस और कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन हमें देखने मिली, जिससे बहुत सारे लोगों ने सफ़र किया। 2006 में फिर से इसराइल और हिजबुल्लाह ने यहाँ पर फाइट की, यहाँ पर सीज फायर करवा दिया गया, कोई क्लियर विक्ट्री नहीं हुई, कोई खास डैमेज नहीं हुए और साथ ही कोई खास रिजल्ट भी हमें देखने के लिए नहीं मिला। और इसके बाद शुरू हुआ सबसे इम्पॉर्टेंट जो लगातार चलता आ रहा है, which is the Gaza conflict. ठीक है, ये सबसे इम्पॉर्टेंट इशू है जो कि लगातार चल रहा, चलता आ रहा है। सीरीज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट हुए इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में गाजा पट्टी को लेकर, जो 2008 से लेकर 2014 तक लगातार चलते आ रहे हैं। So this is how you can see, here is the Israel. ठीक है, आप देख सकते हैं इसराइल की कंडीशन। आपको यहाँ पे ये गोल्डन हाइट्स देखने के लिए मिल जाएगा जिसके बारे में हमने चर्चा की है। आपको जेरूसलम का क्षेत्र देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पर गाजा पट्टी भी देखने मिल जाएगी। आपको यहाँ पर देखिए this is the Gaza पट्टी। सो ये है आपका इजिप्ट, ये है आपका सीरिया, ये है आपका लेबनान और बीच में आ जाता है एक ट्रायंगुलर फॉर्मेट में इसराइल। सो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। ये हैं आज के महत्वपूर्ण question. You have to write the question and upload your answers on our website. So thank you for watching this video. Do not forget to hit like button, comment your valuable feedback and download our application to be updated on every single subject. Thank you and see you tomorrow.